कि में करोना का कहर जारी है बहुत जादा करोना बढ़ गया है और उसी के नमद्दे नजर पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक हफ़ते छे दिन का लॉक्डाउन लगाया था जो कि कल सुबह पांच बजे खतम हो रहा है जिस तरह से तेजी से केसे बढ़ रहे हैं दिल्ली के अ गया था यह एक तरह से आखरी हथियार है करोना के से डील करने के लिए लेकिन जिस तरह से केसे बढ़ रहे थे यह आखरी हथियार इस्तेमाल करना ज़रूरी हो गया था लेकिन अभी भी करोना का कहर जारी है और करोना कम नहीं हो रहा तो इसी लिए उसके मद्दे नजर और बढ़ाना चाहिए तो लॉकडाउन को दिल्ली के अंदर एक हफते के लिए और बढ़ाया जा रहा है अगले सोमवार को सुबह पांच पजे तक के लिए इस दौरान हमने देखा लॉकडाउन के दौरान की संक्रमन दर पॉजिटिविटी रेट जिसको कहते हैं ये लगब 36-37% तक पहुँच गई है आज तक इतनी संक्रमन दर हमने दिल्ली में तो नहीं देखी बाकी दुनिया भर में हो सकता हुई हो कहीं पर लेकिन 36-37% तक संक्रमन दर पहुँच गई है पिछले एक दो दिन से थोड़ी सी कम हुई है आज 30 के नीचे आई है 29 पॉइंट कुछ चाहिए मैं यह नहीं कह रहा कि करोना खतम होने की दिशा में जा रहा है लेकिन यह अभी तथ्य हैं अभी और कुछ दिन देखना पड़ेगा हो सकता है बढ़ जाए हो सकता है कम हो लेकिन हम भगवान से प्राथना करते हैं कि करोना से हम लोगों को मुक्ती मिले पिछले हम देख रहे हैं कि दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी ज्यादा समस्या हो रही है दिल्ली में ऑक्सीजन की काफी कमी महसूस हो रही है हमने हाँ दिल्ली की इस वक्त जरूरत साथ सो टन की है और हमें केंद्र सरकार से चार सो असी टन एलोट हुई है कल दस टन और एलोट किया कें तो नबे टन अब दिल्ली को अलोट हुई है लेकिन ये पूरी अलोटमेंट भी अभी दिल्ली में नहीं आ रही है इसका भी काफी कम एक तरह से कल 330-335 तक ही दिल्ली पहुँची है तो 700 टन की जरूरत है इतने करोना की महामारी में उसके मुकाबले में 330-335 ही पहुँच रह रही है जगे जगे से जो ऑक्सीजन आनी है ये बहुत बड़ा कारण है जो ऑक्सीजन की कमी जगे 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 अस्पतालों में महसूस हो रही है लेकिन हमारे ऑफिसर्स हमारे सभी मंत्री गन हमेरे सभी लोग रात-रात भर पिछले कुछ दिनों में जब से ऑक्सीजन की क कमी हुई है एक एक अस्पताल जहां जहां कमी है वहां सप्लायर से मैनिफेक्चरर से ट्रक ड्राइवर से जो लेके आ रहा है उससे फोन करकर के कोशिश कर रहे हैं कि समय पे अस्पताल में पहुँचे मैं यह नहीं कहुंगा कि सारी कोशिशें कामयाब रही कई जगे फेल भ करके और अस्पतालों तक अक्सीजन पहुचाने कि जो लोग भी कोशिश कर रहे हैं उन सब का मैं धन्यवाद करना चाहता हूं कि इतने मुश्किल समय में इतनी महनत कर रहे हैं चुकि अक्सीजन इतनी इस वक्त कीमती है इतनी कम है तो उसका मैनेजमेंट करना बहुत पिछले दो घंटे के इंदर कितने ट्रक उसके निकले सप्लायर को बताना पड़ेगा कि पिछले दो घंटे में कितने इस्तिमाल हो गई कितने गंटे की और बच गई ये सारी चीज़ों ताकि दिल्ली सरकार को पता रहे कि कहां कमी आने वाली है तो इसके अलावा केंदर सरकार से काफी सहयोग मिल रहा है कल भी पूरा दिन केंदर सरकार के अलग-अलग मंत्रालें के साथ हमारे आफिसेज की टीम बैठी रही और दोनों टीमें केंदर सरकार और दिल्ली सरकार अच्छे से मिल के काम कर रही है और कोशिश की जा रही है कि जो भी सप्लाइज आने में दिक्कत हो रही है उन दिक्कतों को दूर किया जा सके और मैं समझता हूँ कि आने वाले कुछ दिनों के अंदर ये बहुत जादा अफरात अफरी का जो आलम है ये ठीक हो जाना चाहिए कल मैंने हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि जहां से भी और केंदर सरकार से तो मदद मिल रही है और भी जहां से भी हम लोगों को oxygen मिल सके oxygen के tanker मिल सके पूरी देश से दुनिया भर से हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कल देश के सबी मुख्य मंतरियों को मैंने चिठी लिखी है कि अगर आपके यहां आपके राजे में गोर्मेंट में या किसी कंपनी में कोई ऑक्सिजन की पॉसिबिलिटी हो तो हमें ऑक्सिजन महिया कराईए ऑक्सिजन टैंकर महिया कराईए कुछ एक राज्यों के साथ बाचीत भी शुरूर हुई है जब भी कुछ कॉंक्रीट नतीजे आएंगे मैं आपको ज़रूर बताऊंगा लेकिन बहुत जादा कठिन परिस्थिती है इन कठिन परिस्थितियों के अंदर सब मिल के काम कर रहे हैं मैं उमीद करता हूँ कि यह जो इतनी बड़ी अमर्जंसी क्रियेट हो गई है इससे हम लोगों को जल्द छुटकारा मिलेगा बहुत बहुत शुक्रिया